असलाम आलेक्म पीपल्स माइनेम इस साही रंसना बेजैदी और वेलकम यौल तो आप सब खेरियस से होंगे तो गाइस जो आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वह है में का म्यूजिक तो जैसे पहले आपको बता है में क्या म्यूजिक तो उसके लिए हमें कुछ लेना जरूरी है तो सबसे पहले हम जाएंगे चूजा स्पाइट में चूजा स्पाइट में जाके मैं आपको बताया जैसे कि म्यूजिक है सब पार्टी से लेटेड है तो हम जाएंगे म्यूजिक के अंदर म्यूजिक के अंदर जाके हमने यहां से कुछ इंस्टुमेंट् पिक करेंगे DRUMP केम्बल हुग्य है। हमारा एकviamente instrument ठीक उसके बाद का दो-बारा चुजआ Precis Pait में जाएंगे भी हम फिर मीजडिये जाएंगे मिज्डिया हम लेना प्ना दूसरा instrument तो दूसरा instrument जो हम पिक करेंगे यहां से सेक्साविय यह आगिया हमारा दूसरा instrument ठीक है अब हमने लेना है अपना third instrument भी तो उस third instrument को pick करने के लिए भी हम दाएंगे दुबारा जोगा spite में जाके दुबारा music में जाएंगे और music में जाके हमने वहाँ से pick करना है speaker speaker भी pick कर लिया अब everything is going good जैसे कि आपको दिख रहा है हमने तीनों पने instruments ले चुके हैं लेकिन एक चीज़ की तो इसमें कमी नदर आ रही वह है इसका backdrop तो backdrops लेक करने के लिए हम जाएंगे यहां से इस corner से जाएंगे चूजा backdrop में चूजा backdrop में जाके हम जाएंगे इंडोर्स के अंदर क्योंके सारे जो party related और तमाम rooms related और जितनी भी यहां पर हमें background अच्छे वाले होते हैं वह मिलते हैं इंडोर्स के अंदर तो इंडोर्स में जाएंगे concert में concert में यहां गया हमारा now it's looking like a complete concert musical party तो यहां पर हमने एक यह लगाया speaker आगया अब हमारा आगया यह आगया तर स्टेक्सफोन तो गाइज अब यह तो हो गया इसका सारा theoretical काम अब हम चलेंगे इसकी coding की तरफ तो drum gimbal पर हम click करेंगे और हम आजाएंगे इसकी coding की तरफ तो drum gimbal की coding के लिए सबसे पहले हम जाएंगे गाइज इवेंट्स के अंता है इवेंट्स में जाके हम आज से अपने when space की प्रेस्ट करने का मकसद क्या है जब हम अपने इस program को run करने के लिए इसका मतलब जब हम अपने concert अपने instruments को बजाने के लिए प्ले करने के लिए जो है वो जब space की प्रेस करें तब ही हमारे instruments से वो play हो तो इसलिए हमने when space की यहां से pick किया है उसके बाद हम जाएंगे repeat के अंदर repeat के अंदर जाके हम जाएंगे हम एंदर जाएंगे हम यह controls में जाके हमने उठाना है repeat repeat पिक करके हम यह पिक करने है अच्छा repeat आपको मैं एक लिए भी करते हूं कि हमने repeat ही क्यों पिक है यहां पर तो तरह सारे blocks है जासा कि आपको नाम से वाजी हो रहा होगा कि repeat के मतलब है बार बार तो repeat लगाने के मक्सद के जो काम जो blocks हम यहां से pick करके जो blocks हम repeat करने लाएंगे तो हमारे instruments बार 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 प्ले होते रहेंगे अब हम चलते हैं इसके sounds की तरफ तो आप हम जाएंगे sound के ब्लॉग में वहाँ से हमने pick करना है यह वाला play sound play sound में यहां से pick किया उसके बार हम दुबारा जाएंगे control में जाके आपने wait one second pick करना है उसके बार हम दुबारा sound में जाके हमने play sound के pick करना है ठीक है और दुबारा control में जाके wait one second pick करना है अब आप आप देखके देख रहोंगे यहां पर दो चीज़े से मागी दोनों sound से मागी कि यहां भी crash gimbal है और नीचे भी crash gimbal है यहां सम्सक्राइब लिए splash gimbal उठालेता है और बीच में हमारा वेट लगाने का मक्सद यह है कि crash gimbal एक other sound है और splash जो है वो एक other sound है तो दोनों के अंदर differentiate करने में मतलब दोनों साथ नव प्ले हो अलग अलग प्ले हो इसलिए हमने दोना के center में one second का weight लगाए है तो खाइज यह तो होगी हमारा यह वाल इंस्टुमेंट की coding अब हम चाहेंगे यह वाल इंस्टुमेंट की coding की तरफ तो हम इस पे क्लिक करेंगे यहां गया हमारा saxophone की coding इसकी coding के अंदर ह यह हम यही when space की उठाएंगे क्योंके जब हम space की press करें तो हमारे सारे instruments साथ चले ठीक है यह हमने when space की pick कर लिया अब हम जाएंगे रिपीट कर लिया अब हम जाएंगे sounds के अंदर sound में जाके हमने यहां से play sound पिक करना है यह हमने इसमें play sound लगा दिया अब guys हम लोग जाएंगे operators में operators में जाके हमने यहां से pick करना है pick random one to ten वो हमने यहां पे लाके put कर दिया इसके बाद हम जाएंगे controls करना है controls में जाके हमने लेना है यहां से wait one second wait one second लगाने के बाद हम दुबारा operators में जाएंगे और वहां से इस पीकरी कोडिंगे हम सबसे पहले जाएंगे events कंदर as usually जैसे कि अब तमाम instruments कंदर गाएं तो इस कंदर भी हम सबसे पहले when space की pick करेंगे जूकर मैं आपको बता है कि हमने when space की क्यों pick करना है उसकी और इसर में आपको बता चुका हूँ तो when space की pick करने के बाद हम जाएंग space की हुए coding अब हम देखेंगे इसको play करके ठीक है तो अब हम देखते हैं space की press करके तो गाइज यहां पर आपने जैसे का हमारा play sound या पी हो रहा है इसको करके stop तो गाइज यहां पर हमारी coding भी होगे और हमारा theoretical काम और प्रेटिकल काम दोनों ही हवभी इसमिल समया ब्रेटिकल कर ले मैं यहां आप्ठेवी की अच्छेवी कीशानों